Hey guys, welcome back to another video. आज की जो नोटिफिकेशन लेके आए हैं पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट की तरफ से, मतलब यहाँ पर पीडब्ल्यूडी विभाग में आप सभी के लिए बम्पर भर्ती निकाली गई है। 500 पोस्ट को रिलीज किया गया है दोस्तों। यहाँ पर यदि आपने बीई किया हुआ है या आपके पास यहाँ पर बीटेक की डिग्री है या आपके पास यहाँ पर डिप्लोमा वाले हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी है। तो क्या क्राइटेरिया है, कौन कौन सी ब्रांच इसमें एलिजिबल रहने वाली है, किस तरीके से आपका सिलेक्शन होने वाला है, और वीडियो के एंड में हम बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसी रिक्वेस्ट है, यदि आपने अभी तक हमारे प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है जिसमें हमने आपको बढ़िया बढ़िया रिक्रूटमेंट शेयर की है, तो आप उन वीडियो को जाकर जरूर से देखिए। सभी लिंक्स आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप एक बार जरूर चेकआउट करें। यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर मैं आपके साथ सबसे पहले रिक्रूटमेंट की नोटिफिकेशन शेयर कर देता हूं, सभी लिंक्स आपके साथ शेयर कर देता हूं, ताकि आपको किसी भी प्रकार की अप्लाई करने में, नोटिफिकेशन को पढ़ने में प्रॉब्लम ना हो। तो आप सभी लिंक्स हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं। इसी के साथ हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट तमिलनाडु की तरफ से वैकेंसीज को आउट किया गया है। यहाँ पर जो वैकेंसीज आउट की गई है वो PWD डिपार्टमेंट में अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर निकाली गई है 1973 एक्ट के थ्रू। यदि आपने यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग करी हुई है दोस्तों, या आपके पास इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की डिग्री है, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिविल में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 306 वैकेंसीज रिलीज की गई है और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में 34 वैकेंसीज को रिलीज किया गया है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 340 रखी गई है। आपको मंथली स्टाइपेंड मिलने वाला है नौ हज़ार रुपये पर मंथ का। एक साल की ट्रेनिंग होने वाली है आपकी। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए। देखिए दोस्तों, सिविल में यहाँ पर डिप्लोमा के लिए 144 वैकेंसीज को रिलीज किया गया है। इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के लिए यहाँ पर 16 वैकेंसीज को रिलीज किया गया है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 160 आप सभी के लिए यहाँ पर निकाली गई है। 8000 सैलरी आपको यहाँ पर मिलने वाली है और एक साल की आपकी होने वाली है यहाँ पर PWD डिपार्टमेंट में ट्रेनिंग। अब हम आगे बात कर लेते हैं कि इन्होंने क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी है। यदि आपने फुल टाइम डिग्री की हुई है या आपके पास फुल टाइम डिप्लोमा है दोस्तों, स्टेट काउंसिल और board of technical education established by state government in relevant discipline, तो आप इस पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर यह समझना आपके लिए ज़रूरी है। अब हम बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। एज जो रहेगी आपकी दोस्तों वो अप्रेंटिसशिप रूल के आधार पर ही होने वाली है। आपको यहाँ पर रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाने वाला है। जो आपका मिनिमम फिजिकल स्टैंडर्ड है वो 1992 के अकॉर्डिंग पूरा होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। यदि आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पर आपका जो भी डाउट रहता है वो क्लियर कर देता हूँ।
अब हम बात करते हैं यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए दोस्तों। यदि आपने 1973 एक्ट के थ्रू पहले से कहीं से अप्रेंटिसशिप करी हुई है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि यहाँ पर आपका सिलेक्शन किस तरीके से होने वाला है। यहाँ पर आपकी एक लिस्ट बनेगी दोस्तों, जो भी शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे उनकी, और उसी के आधार पर आपका होने वाला है सिलेक्शन। दोस्तों मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता देता हूँ कि यदि आपने जो बी ई बी टेक की डिग्री है या आपके पास डिप्लोमा की डिग्री है वो 2019, 2020 और 2021 में यदि आपने पास आउट की है तो आप तो ही आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में आपको ये भी चीज़ यहाँ पर ध्यान में देना है कि सिर्फ और सिर्फ वही स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने क्लियरली मेंशन किया हुआ है कि जो hailing from Tamil Nadu, it means जो तमिलनाडु स्टेट से है वही इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। उसके पहले हम आपको बता देते हैं कि आपको अप्लाई किस तरीके से करना है। यहाँ पर जो भी आपको अप्लाई करना है सभी लिंक्स आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से, और नोटिफिकेशन में अभी आपको सारी लिंक्स मिल जाएगी। आपको किसी भी प्रकार का टी ए डी ए यहाँ पर नहीं मिलने वाला है दोस्तों, ठीक है ना। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट है वो 10 जनवरी से हो चुकी है। लास्ट डेट नेट्स पोर्टल पर एनरोल करने की 19 जनवरी रखी गई है। और जो पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट तमिलनाडु की के थ्रू आप जो अप्लाई करेंगे उसकी लास्ट डेट होने वाली है 25 जनवरी। डिक्लेरेशन हो जाएगा शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट का 31 जनवरी को, और जो वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का वो होने वाला है 9, 10 और 11 फरवरी को। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इनकी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। ये है इनकी Official Website की लिंक, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यदि आपको किसी प्रकार का कोई भी डाउट रहता है तो आप इन्हें मेल भी कर सकते हैं, इन्होंने आपको यहाँ पर मेल आईडी प्रोवाइड की हुई है। तो I think दोस्तों आपको आज की ये पूरी वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिए, और आपने अभी तक हमारे प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है दोस्तों तो उन वीडियो को जाकर ज़रूर से देखिए और उन वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। आप जल्दी से जल्दी हमारे साथ जुड़ जाइए ताकि हम बड़े-बड़े नोटिफिकेशन आप तक पहुंचा सकें। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, यदि आप भूल गए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी हिट कीजिए, इससे आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.